Presented by Agriculture Classes Morena. Please subscribe my channel. Chapter 15 औषधीय पौधों की उत्पादन तकनीक अंक तीन।
नमस्कार दोस्तों, मैं Narendra Singh agriculture classes Morena से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के द्वारा मैं आपके लिए फसल उत्पादन एवं उद्यान शास्त्र से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर आ रहा हूं। और आज जिस Chapter को पढ़ने वाले हैं वो है हमारा Chapter नंबर पंद्रह, औषधीय पौधों की उत्पादन तकनीक। यानी आज हम औषधीय पौधों की उत्पादन तकनीक के बारे में पढ़ेंगे और यहाँ से तीन नंबर के ऑब्जेक्टिव प्रश्न आते हैं। आप लोग अगर इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते हो तो आपके लिए ये उपयोगी होगा और आपके आने वाले एग्जाम में यहाँ से तीन नंबर के ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपको मिल जाएंगे। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक भेज करें और कमेंट में मुझे भेजिए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है मेरा, सफेद मूसली। सफेद मूसली का वानस्पतिक नाम है। तो जो सफेद मूसली होता है उसका जो वानस्पतिक नाम है वो होता है क्लोरोफाइटम बोरबिलियनम। क्या है? क्लोरोफाइटम बोरबिलियनम। तथा कुल क्या है? लिलेसी। प्रश्न आएगा कि सफेद मूसली का वानस्पतिक नाम, तो क्लोरोफाइटम बोरबेलियनम। अगर वह पूछता है कि कुल क्या है तो लिलेसी। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि सोने की जड़ वाली फसल किसे कहते हैं? सोने की जड़ वाली फसल किसे कहते हैं? तो सफेद मूसली को सोने की जड़ वाली फसल कहते हैं। ठीक है, या तो यहाँ दो प्रकार से प्रश्न बन सकता है कि सफेद मूसली को कैसी जड़ कहते हैं, तो सोने की जड़ के नाम वाली फसल भी कहते हैं, या सोने की जड़ वाली फसल किसे कहते हैं, तो सफेद मूसली आंसर रहेगा। दूसरा प्रश्न है हमारा, ईसबगोल का वानस्पतिक नाम क्या है? ईसबगोल का वानस्पतिक नाम क्या है? तो ईसबगोल का वानस्पतिक नाम है प्लांटेगो ओवाटा। प्लांटेगो ओवाटा। तथा कुल क्या है इसका? तो प्लांटाजिनेसी इसका कुल होता है। तो ईसबगोल का वानस्पतिक नाम क्या है? प्लांटेगो ओवाटा तथा कुल प्लांटाजिनेसी होता है। तीसरा प्रश्न है, अश्वगंधा का वानस्पतिक नाम बताइए। ये प्रश्न बहुत बार आ चुका है। तो अश्वगंधा का जो वानस्पतिक नाम है वो है बिथेनिया सोमनीफेरा। क्या है? बिथानिया सोमनीफेरा। तथा इसका जो कुल होता है वो क्या है? तो इसका कुल है सोलेनेसी। ये सोलेनेसी कुल का है अश्वगंधा। ठीक है, इसके बाद फोर पॉइंट है, ईसबगोल का औषधीय गुण पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? ईसबगोल का औषधीय औषधीय गुण पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? ये प्रश्न भी बहुत बार आ चुका है। तो इसबगोल का जो औषधीय गुण होता है वो पौधे के बीजों से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? इसबगोल का जो औषधीय गुण है, जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज है, वो किसमें? बीज में होती है। इसके बीज में ही मेडिसिनल पार्ट्स रहते हैं। अगला प्रश्न है, इसबगोल के बीज से प्राप्त भूसी में क्या पाया जाता है? अगला प्रश्न क्या है? इसबगोल के बीज से प्राप्त भूसी में क्या पाया जाता है? तो इसबगोल के से जो बीज होता है उससे जब हम भूसी को प्राप्त करते हैं तो उसमें म्यूसिलेज तत्व पाया जाता है। क्या पाया जाता है? म्यूसिलेज तत्व पाया जाता है। अगला प्रश्न है, अश्वगंधा के बीज होते हैं। जो अश्वगंधा होता है, अभी हमने ऊपर नाम पढ़ा था उसका कि विथेनिया सोमनीफेरा इसका वानस्पतिक नाम है और कुल सोलेनेसी। जो अश्वगंधा होता है इसमें जो बीज होते हैं वो कैसे होते हैं? जहरीले होते हैं। कैसे बीज होते हैं? जहरीले बीज होते हैं। तो अश्वगंधा के बीज कैसे होते हैं? जहरीले। अगला पॉइंट है, अश्वगंधा की बीज दर कितनी होती है? तो अश्वगंधा की जो बीज दर है वो 8 से 12 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, यानी एक हेक्टेयर के लिए 8 से 12 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। अगला, हल्दी का वानस्पतिक नाम बताइए। हल्दी का वानस्पतिक नाम कुरकुमा लौंगा है। क्या है? कुरकुमा लौंगा तथा इसका कुल है जिंजीबरेसी। क्या है इसका कुल? जिंजीबरेसी। अगला प्रश्न है, लहसुन का वानस्पतिक नाम क्या है? तो लहसुन का जो वानस्पतिक नाम होता है वो है एलियम सटाइवम। क्या है? एलियम सटाइवम लहसुन का वानस्पतिक नाम है तथा लहसुन का कुल पूछता है तो अमारीलिडेसी। लहसुन का कुल क्या है? अमारीलिडेसी होता है। और इसकी जो उपज भी पूछ ली जाती है तो इसकी उपज होती है 40 से 50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। ठीक है, तो लहसुन की उपज कितनी है? 40 से 50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। पूछेगा कि लहसुन की उपज बताइए तो लहसुन की उपज 40 से 50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। अगला प्रश्न है, अदरक का वानस्पतिक नाम, अदरक का वानस्पतिक नाम क्या है? तो अदरक का जो वानस्पतिक नाम होता है वो है जिंजीबर ऑफिसिनेल। जिंजीबर ऑफिसिनेल इसका क्या है? वानस्पतिक नाम है। और कुल क्या है इसका? जिंजीबरेसी। अदरक का जो कुल होता है वो क्या है? अदरक और हल्दी दोनों का कुल क्या है? जिंजीबरेसी होता है। अगला प्रश्न है, इसकी अधिक उपज वाली किस्म कौन सी है? कभी कभी प्रश्न आ जाता है अदरक की अच्छी वैरायटी कौन सी है या जो ज़्यादा उपज देती है वो वैरायटी कौन सी है? तो इसकी एक तो वैरायटी है सुरभि, ये और दूसरी सुप्रभा। दूसरी तरीके से ही पूछ लिया जाता है कि सुरभि किसकी उन्नतशील जाति है? तो सुरभि किसकी उन्नतशील जाती है? अदरक की। और सुप्रभा भी किसकी है? अदरक की उन्नतशील जाति है। ठीक है, इस तरीके से भी यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाता है। अगला प्रश्न है बच। बच क्या एक medicinal plant है और जो बच है उसका जो वानस्पतिक नाम है वो है एकोरस, एकोरस कैलेमस। क्या है? एकोरस कैलेमस इसका क्या है? वानस्पतिक नाम है। और कुल क्या है इसका? अरेसी या एरेसी। कभी अरेसी भी बोलते हैं, एरेसी भी बोलते हैं। ठीक है, तो अरेसी ज्यादा आपको अरेसी मिलेगा, एरेसी शायद कमी मात्रा मिले, अरेसी ही बोलते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है लहसुन में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? लहसुन में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लहसुन में हमें क्या पाया जाता है? एलिनेज एंजाइम पाया जाता है। कौन सा एंजाइम पाया जाता है? एलिनेज एंजाइम पाया जाता है। सफेद मूसली कैसी फसल है? सफेद मूसली एक कंदीय फसल है। सफेद मूसली कैसी फसल है? एक कंदीय फसल है, यानी इसमें कंद पाए जाते हैं, नीचे जमीन में कंद मिलते हैं सफेद मूसली में और इसका हम प्रयोग करते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है ईसबगोल की बुवाई का उचित समय कब है? ईसबगोल की बुवाई का उचित समय अक्टूबर से नवंबर। ईसबगोल की बुवाई का उचित समय कब है? अक्टूबर से नवंबर। तो अक्टूबर और नवंबर माना जाता है तथा इसका उपयोग बवासीर रोग में भी करते हैं। अब प्रश्न आता है इसबगोल का उपयोग करते हैं बवासीर रोग में, इसका उपयोग लाभकारी होता है। अगला प्रश्न है बच की जड़ में से क्या निकाला जाता है? जो बच होता है उसकी जड़ से क्या निकाला जाता है? तो जो बच होता है उसकी जड़ से तेल निकाला जाता है, यानी बच, बच की जड़ में क्या प्राप्त होता है हमें? तेल प्राप्त होता है बच की जड़ से। ठीक है, अगला प्रश्न है सफेद मूसली, सफेद मूसली की जड़ों के पाउडर का प्रयोग किस रोग में किया जाता है? जो सफेद मूसली होता है उसकी जड़ों का हम क्या बनाते हैं? पाउडर बनाते हैं और उसका प्रयोग कहाँ करते हैं? तो यौन विकार रोगों के लिए करते हैं। यानी जो सफेद मूसली की जड़ होती है उनका प्रयोग हम कौन से रोग को, कौन से विकार को कम करने या कौन से रोग को कम करने के, तो जो यौन शक्ति होती है, यौन विकार होता है, उसको कम करने के लिए हम सफेद मूसली का पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। अगला प्रश्न है सफेद मूसली का प्रसारण किया जाता है? तो सफेद मूसली का जो प्रसारण होता है वो बीजों के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? सफेद मूसली का प्रसारण बीजों के द्वारा किया है। प्रसारण का मतलब होता है प्रोपेगेशन या प्रवर्धन। तो इसका सफेद मूसली का जो प्रवर्धन वो बीजों के द्वारा हम इसका प्रवर्धन करते हैं। ठीक है, अगला है एक पॉइंट मैं और आपको बताऊं कि सफेद मूसली पौष्टिक एवं बल बलवर्धक होने के कारण जो सफेद मूसली होता है ये कैसा होता है? पौष्टिक होता है और शक्तिशाली भी होता है, बलवर्धक भी होता है, और इसलिए हम इसे दूसरे शिलाजीत के नाम से भी जानते हैं। इसे क्या जानते हैं? दूसरे शिलाजीत के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो सफेद मूसली क्या होता है? सफेद मूसली पौष्टिक पौष्टिक होता है और इसमें शक्तिवर्धक यानी बलवर्धक होने के कारण इसे हम दूसरे शिलाजीत की भी संज्ञा देते हैं, हम इसे दूसरा शिलाजीत भी मानते हैं। ठीक है, आगे एक प्रश्न और है कि ईसबगोल जो होता है, ईसबगोल होता है वो किस ऋतु की फसल है? तो ईसबगोल रबी ऋतु की फसल है। ये भी एक बार आ चुका है ये प्रश्न, और वैसे आप समझ जाओगे। ईसबगोल के बारे में मैंने ऊपर बताया था आपको कि ईसबगोल का उचित समय अक्टूबर नवंबर होता है। अक्टूबर नवंबर कौन सा मौसम होता है? रबी ऋतु का। मैं आपको बता दूं, अक्टूबर से और नवंबर जो होता है वहाँ रबी ऋतु हो, शुरू हो जाती है। ठीक है, खरीफ ऋतु जून जुलाई में चालू होती है। जो अब इस समय जो मौसम चल रहा है जून जुलाई, जून चल रहा है अभी, और जून जुलाई में ये कौन सी होती है? खरीफ ऋतु होती है। ठीक है, अब जो रबी ऋतु के बाद यानी अक्टूबर से मार्च तक ये फसल चलती है, अक्टूबर नवंबर से मार्च अप्रैल तक फसल, मार्च से लेकर जून तक जो समय खाली रहता है वो समय को हम क्या कहते हैं? जायद की फसल की फस, जायद का मौसम कहते हैं। तो रबी ऋतु, खरीफ ऋतु और जायद ऋतु, ये तीन प्रकार की ऋतुआं हो गई आपकी। ठीक है, यहाँ पे देखें अक्टूबर से नवंबर और मार्च अप्रैल में खत्म हो जाती है, रबी ऋतु कहलाई जाएगी। जून से जुलाई और में जो फसल बोई जाती है वो खरीफ ऋतु होती है, और जहाँ से मार्च अप्रैल के बाद और जून तक जो समय खाली रहता है उसे हम जायद की फसल के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं आशा करता हूँ ये सत्रह अठारह जो पॉइंट हैं आपके लिए मैंने जो भेजे हैं वो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होंगे और यहीं से आपके तीन नंबर के Objective प्रश्न आपको मिल जाएंगे, इसलिए आप इनको अच्छे तरीके से पढ़ लें। और अगर आप लोगों को वीडियो देखने में कोई दिक्कत आ रही हो, मिल नहीं रहे हो, तो आप लोग मेरे चैनल में अंदर जाके और वहाँ पे क्या करोगे, प्लेलिस्ट एक ऑप्शन आता है ऊपर, उस प्लेलिस्ट में जाओगे। उस प्लेलिस्ट में खोलोगे तो वहाँ पे दो प्रकार की प्लेलिस्ट मिलेंगी, एक पशुपालन की, एक फसल उत्पादन की। तो आप सीधे सीधे ओनली फसल उत्पादन भी पढ़ सकते हो, वहाँ पे आपको कोई ढूँढने का ढूंढना नहीं है। आपको पूरा जो प्लेलिस्ट है वो फसल उत्पादन से संबंधित प्रश्नों का, वहाँ पे जितने भी मैंने फसल उत्पादन से संबंधित वीडियो बना के भेजे वो सारे के सारे आपको एक जगह ही मिल जाएंगे। अगर आपने एक बार प्ले कर दिया तो लगातार अपने आप ही आगे पीछे चलते रहेंगे, पूरे के पूरे एक बार में ही देख सकते हो आप लोग। ठीक है, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको मेरा चैनल या मेरे वीडियो पसंद आ रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मुझे कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे मेरे जल्दी से जल्दी एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएं तो मैं आप सब लोगों के लिए ऑनलाइन क्लास शुरू कर दूं। क्योंकि अभी ऑनलाइन क्लास में क्या है, परेशानी आती है, वो सही नहीं है, बीच बीच में बंद हो जाता है, उसके जो वीडियो होते हैं वो अपलोड नहीं होते हैं आप लोगों के लिए। तो इसलिए आप लोग मेरा सहयोग करें जिससे मेरे जल्दी से जल्दी एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो जाएं। और जब मेरे एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे तो मैं आपके लिए लाइव क्लास लेकर आऊँगा और जो ट्वेल्थ में जो बच्चे ट्वेल्थ कर रहे हैं उनके भविष्य के लिए मैं कुछ आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग ट्वेल्थ एग्रीकल्चर करने के बाद आप लोगों को क्या करना चाहिए। ठीक है, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा और कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम।
अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।